दोस्तो आज मैं आपसे जॉर्डन पिटर्सन की बुक 12 Rules of Life की समरी आपसे सेयर करने जा रहा हूं जिससे आप सीखेंगे कि अपने लाइप को और्गनाइजड कैसे करें अपने प्रॉब्लम्स या परिशानी को कैसे दूर रखें और खुद के अकेले पंसे कैसे बचें पर आगे बढ़ने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे ताकि आउने वाले सभी वीडियो जिससे आप फायदा उठा सकें तो बिना किसी देरी की करते हैं कान की बात नमबर वन कंधे तान कर सीधे खड़े हो आउथर कहते हैं कि जब आप सीधे खड़े होकर गहरी सांस लेंगे तो आप अच्छा महसूस करेंगे इसलिए अपने सिर को उचा रखें इसे जुकाये नहीं और स्माइल करें जब आप ऐसा करते हैं तो आपके बाड़ी में सेरोटोनीन का लेवल बढ़ता है सेरोटोनीन एक हैपी हार्मोन है जो आपके नसों को आराम देता है और आपके इम्मिनिटी को मजबूत करता है जिसे के आपको अच्छे अच्छे वीचार यानि के थौट साती हैं आई इस एक एकजामपल से समस्ते हैं लॉबस्टर यानि की केकड़े समुद्र की गहराई में सर्वाइव करने के लिए बहुत संघर्ष करता है जब केकड़े लडाई करता है और वो जीत जाता है तब वो अपने आपको और बड़ा दिखाता है उसके बाड़ी में एक केमिकल होता है सेरोटनीन जो रिलीज होने लगता है और अगर कोई केकड़ा हार जाता है तो वह और छोटा हो जाता है जिससे उसके अंदर सेरोटनीन का लेवल कम हो जाता है इसलिए एक अच्छी पोस्चर वाला केकड़ा अपने एरिया का विनर होता है वह असानी से अपने शिकार को फसा सकता है वहीं दूसरी ओर एक जुका ह हुआ केकड़ा हमेशा एक लूजर होता है उसके बॉड़ी में सेरोटनीन का लेवल कम होता है इनसान भी इस पहलों में बिल्कुल केकड़े की तरह होती हैं इसलिए खुद को लूजर मत समझे अच्छे मौके आपको तभी मिलेंगे जब आप पॉजिटिव होंगे और तो हम उनका कितना ध्यान रखते हैं हम उन्हें डॉक्टर के पास लेकि जाते हैं उन्हें समय पर दवाई देते हैं और वो हर चीज करते हैं जिससे वो जल्दी से जल्दी ठीक हो जाए लेकिन जब हम खुद बिमार होते हैं तो अपना ध्यान नहीं रखते समय पर आपकी जिन्दगी कितनी बदल जाएगी और आप कितना ओर्गनाइजड हो जाएगे अगर आप स्वस्त और खुश रहेंगे तो इसका पॉजिटिव असर आपके लाइप के हर पहलू पर पड़ेगा जिससे आप ज्यादा प्रोडेक्टिव हो जाएगे तो इसलिए आज से ह खुद का परवाह करना और अपना ध्यान रखना सुरू कर दें नमबर थ्री जो लोग आपका भला चाहते हैं उन्हें अपना दोस्त बना लें अगर कोई ऐसा इंसान आपका दोस्त है जिसके दोस्ती करने के लिए आप कभी किसी और को नहीं कहेंगे तो भला आपने पर चलने के लिए कह सकने का हिम्मत रखता हो आए इसे एक एक जामपल से समझते हैं आउथर कहते हैं कि उनका एक दोस्त था एड जो बहुत इंटेलिजन्ट और स्मार्ट था वो दोनों साथ में पार्टी करते थे आउथर ने कॉलेज में एड्मिशन ले लिया लेकिन आशे में चूर है आखिर ओधर एड को एकांत में ले गए और उन्हें वहां से जाने के लिए कहा इसलिए दोस्तों लाइट में लक्ष का होना बहुत ज़रूरी है अपने अंदर विनम्रता लाएं और जला साहार दिखाएं अपनी निरने छमता का इस्तिमाल करें और स्व स्किल में महारत ही हो पर आपको कोई ना कोई ऐसा आदमी जरूर मिल जाएगा जिसके सामने आप अक्छम नजर आएंगे यानि आपका स्किल फीका पड़ जाएगा इसलिए अगर आप एक गिटारिस्ट हैं तो खुद को जीमी पेस से कंपेर मत कीजिए और अगर आप सेफ हैं खुद को वैसे एकसेप्ट करें आपको जो हुनर है उन्हें बहतर कीजिए दोस्तों अगर आप दूसरों की नकल करेंगे तो ना उनके जैसा बन पाएंगे और ना आपकी खुद की कोई अलग पहचान बन पाएगी इसलिए खुद को दूसरे से कंपेर करने के वजाए आप कल क्या थे उससे खुद को कंपेर करें ऐसा करने पर ही आप असल में फर्क देख पाएंगे हर दिन खुद को कल से अच्छा बनाने की कोशिश करें इससे आपको सच में खुद पर प्राउट फिल होने लगेगा अपने आपको दूसरे से कंपेर करना आपको निगेटि करने लगें आउथर कहते हैं कि एक तीन साल का बच्चा एक भीड़ भावाले एयरपोर्ट पर अपने पैरेंट्स के पीछे पीछे चल रहा था जो बहुत सरारत कर रहा था वह सब के सामने जोर जोर से चिला रहा था उसके माता पिता उसे अम देखा कर रहे थे और वह बह आगे आगे चलते जा रहे थे बच्चा अपने पैरेंट्स के पीछे पीछे चल रहा था वो सिर्फ उनका ध्यान अपनी ओर करने की कोसिस कर रहा था हो सकता है कि उसे कुछ चाहिए था लेकिन क्योंकि उसके पैरेंट्स उस पर ध्यान नहीं दे रहे थे अगर उसका पैरे प्रेदार फेरेंट्स एक दिसिप्लिन बच्चे को बड़ा करती हैं क्योंकि वो अपने बच्चे को नई चीजे सीखने और जानने के लिए खुला छोड़ देते हैं और साथ ही उनके लिए लिमिट विसेट करते हैं और अगर बच्चा कुछ गलत करता है तो उसे तुरंत र करने से आप ये कभी हासिल नहीं कर पाएंगे बलकि वो आपसे दूर होते चले जाएंगे दुनिया की आलोचना करने से पहले अपना घर संभालें क्या आपने उन सभी मौकों का पुरा लाब उठाया है जो आपको दिये गए क्या आप अपने नौकरी या करियर में कड़ी मेहनत करते हैं क्या आप अपने जीवन साती और बच्चे से संभाण जनक वहवार करते हैं क्या आप ऐसी आजताओं के गुलाम हैं जो आपके स्वास्त और हीताओं के लिए सही नहीं हैं क्या आप अपने जीवन में सुधार ला पाए अगर इसका जबाब ना है तो आप ज भालें आईए इस एक एक्जाम्पल से समझते हैं एटॉन चेखाब के पिता को सराब पीने की आदत थी वो नशे की हालत में रोज अपने बच्चे को मारते थे उनका परिवार गरीब था और वे एक छोटे से मकान में रहते थे एटॉन के भाई बिलकुल अपने पिता की तर पेश किया उन्होंने अपने भाईयों को भी बदलने के लिए एंकरेज किया अपने घर के माहौल को बदला और आगे चलकर एटॉन बहुत सक्सिस्फुल लेखक बने आज भी उनके बुक्स ना जाने कितने लोगों को इंस्प्रेशन दे रहे हैं नमबर सेवन वह हासिल कर करना स्टार्ट करें अपने आप से पूछें कि आप इस दुनियों को कैसे बहतर बना सकते हैं और आपको आज ऐसा क्या करना है जो आपके फ्यूचर में काम आए जब आप किसी मकसद को पूरा करने में अपने लाइफ लगाएंगे तब आप देखेंगे कि आप ज्यादा और गनाइजड हो गए हैं नमबर एट हमेशा सच बोलें या कम से कम जूट ना बोलें आउथर कहते कि एक समय था जब वो अपने वाइब के साथ एक छोटे से अपार्टमेंट में रेंट पर रहा करते थे उसका मकान मालिक डेनिस थे जिसे सराब पीने की लट थी वो अपने काम के समय को छोड़ कर पूरा दिन नशे में धुत रहता था कई बार तो वो सिर्फ दो ही दिन में बियर की साथ बोतल पी जाता था वो अपने सारे पैसे शराब में उड़ा देता था जब कभी उसके पैसे और सराब खत्म हो जाते तो वो आउथर का दरवाजा खटखटा देता था चाहे आधी रात ही क्यों न हो रहा हो और साथ में वो माइक्रोवेव टोस्टर ले के आता था और उसे आउथर यनि कि जॉड़न को बेचने की कोसिस करता था जॉड़न ने एक दो बार उसका समान खरीदा भी लेकिन जॉड़न की वाइब का कहना था कि डेनिस को ये सब करना बंद करना होगा जॉड़न बहुत नर्वस थी वो नसे में धुत एक सरावी को कैसे समझा पाएंगे कि ये सब अब नहीं चल सकता फिर जॉड़न ने सच बोलने का फैसला किया उन्होंने डेनिस को सीधे सीधे कह दिया कि वो कोई समान नहीं खरीदना चाहते उन्होंने उसे समझाय कि उसकी भला इसी में है कि उसे और पैसे ना दिये जाएं जॉड़न ने जो हकिकत था उसे साब साब बता दिया जीवन वैसा नहीं है जैसा यह हो सकता है तो सच बोलने का परियास कीजिए अगर आप खुद को कमजोर हताश ठुकराया हुआ और उलजन में महसूस करते हैं तो सच बोलने का परियास कीजिए जोट से सिर्फ एक और प्राबलम खड़ी हो जाती है भले है वो किसी की फिलिंग्स को हर्ट ना करने के लिए बोला गया हो फिर वे जोट ही होता है या मान कर चलें कि आप जिस व्यक्ति से बातचीत कर रहे हैं शायद वो कुछ ऐसा जानता हो जो आपको ना पता हो बहुत से ऐसे लोग होते हैं जिने किसी ऐसे इंसान की जवरत होती है जो उन्हें सुने और समझें क्योंकि वो खुद को बहुत अकेला महसूस करते हैं ऐसे लोग सिर्फ अपने मन की बात कहना चाहते हैं लेकिन उन्हें सुनने वाला कोई नहीं होता और अगर ऐसा बहुत लंबे समय तक चलता रहा तो ये मानसिक रोग यानि कि डिप्रेशन का रोप ले लेता है अगर आप ऐसे लोगों से कुछ कहते भी नहीं हैं सिर्फ उन्ह ध्यान से सुनते हैं तो आप उनकी बहुत मदद करशकते हैं उसे ये जता है कि आपको उनकी परभा है और आप उसकी कंडीशन को समझने की कोशिश कर रहे हैं इसे बिना सब्दों का communication वह संबात कहते हैं बोलने वाला आपके होब होब से समझ जाता है कि आप उसकी बात ध कर लेने दीजिए क्योंकि अक्सर ऐसे लोग खुद अपने प्रॉब्लन्स का सॉल्यूशन ढून लेते हैं इसलिए सिर्फ उन्हें पूरे ध्यान से सुने नमबर टेन सटीक और असपश्ट सब्दों का उपयोग करें जब हम अपने प्रॉब्लन्स को पहचान नहीं पाते त सब कुछ गलत है लेकिन यह भी मत कहिए कि कुछ भी गलत नहीं है बढ़ा चला कर यह कम करके नहीं बलकि जो प्रॉब्लम्स है बस वही बोलिए एक बार जब आप प्रॉब्लम्स को पैचान लेते हैं तब आपको समझ में आ जाता है किसे कैसे सॉल्व करना है नमबर 11 जब बच्चे स्केट बोर्डिंग कर रहे हो तो उन्हें परिशान ना करें बहुत सारे माता पिता अपने बच्चे के परती ज़रुरत से ज़्यादा प्रोटेक्टिव होते हैं वे अपने बच्चे पर कई चीजों की पावंदी लगा देते हैं और वो हमेशा बीच में आकर ब अगर आपके बच्चे का अपने फ्रेंड के साथ जगडा हो जाता है तो उनकी बात ध्यान से सुनें लेकिन उन दोनों के बीच आप इंटरफियर ना करें और ना ही उसकी प्रॉब्लम्स को हेंडल करें ये काम उसे खुद करने दें इससे आपके बच्चे को खुद ये प हम सब बहुत वियस्त हैं और बस दोड़ते ही जा रहे हैं कोई रुकना नहीं चाता लेकिन थोड़ा रुकना बहुत ज़रूरी है जिंदगी की छोटी-छोटी खुसियों का आनंद उठाएं हो सकता है कि घर लोटते वक्त आपको सड़क पर एक बिल्ले देख जाए जो ख नहीं है दोस्तो हमारी जिंदगी अस्त्वियस्त नहीं होनी चाहिए आप अपनी जिंदगी के हर पहलू को और्डर में ला सकते हैं बस आपको अपना नजरिया बदलने की ज़रूरत है तो दोस्तो ये थी 12 रूल्स आप लाइट की समरी आपको ये वीडियो कैसी लगी हमे कमेंट करके जरूर बताएं वीडियो को लाइक करें शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में थेंक्स पर वाची